Welcome back to our channel. तो देखिए NEET 2023 में जो भी एस्पिरेंट आप अपीयर होने वाले हैं और जो हिंदी मीडियम से हैं उसके लिए हम सीरीज शुरू कर रहे हैं जो आपको आपके एग्ज़ाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी। ये पूरा है आपका हिंदी में, तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैंने चैप्टर्स पढ़ा भी रखे हैं। हम आपका जब आपका NEET एग्ज़ाम 2023 होने वाला होगा तब आपका एक क्रैश कोर्स लेंगे जो पूरा ncert बेस्ड होगा, तो उसके लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, प्लस सारे questions को फॉलो करना है। आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन मिलेंगे, टॉपिक वाइज क्वेश्चन मिलेंगे, एक एक चैप्टर से आपको इतने सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे कि आपको कोई दूसरा चीज़ सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज के जो क्वेश्चन है वो previous ईयर क्वेश्चन है, मतलब आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। लैंग्वेज हिंदी ली है तो ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी मीडियम वाले बच्चों के साथ शेयर कीजिए, और आपको कुछ भी क्वेश्चन करना हो, कोई एडवाइस देनी हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये वीडियो आपको मिलेगी हमारे चैनल पर हर दोपहर 12 बजे, तो आपने 12 बजे ज़रूर से ज़रूर अपनी वीडियोस को चेक करना है, मंडे टू फ्राइडे। और जो भी NEET एस्पिरेंट हैं प्लस जिनके छोटे भाई बहन कज़न वगैरह नाइन्थ टेंथ क्लास में हैं या जनरल साइंस पढ़ने जा रहे हैं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो मेरे दूसरे चैनल का है, वहाँ पर आपको नाइन्थ टेंथ के ncert को हम कवर कर रहे हैं, प्लस आपका जनरल साइंस की प्रिपरेशन बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो वो भी फ्री है। सिर्फ आपने चैनल न्यू है तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सपोर्ट करना है। फर्स्ट क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिखा रखा है, मैंने ये चैप्टर आपको पढ़ा रखा है, अगर आपने नहीं पढ़ा है, हिंदी में हिंदी में पढ़ाया है तो आप उसको ज़रूर पढ़ें, ठीक है। निम्न में से कौन सा पहलू सजीवों का विशिष्ट लक्षण है? आपने यहाँ पे बताना है सजीवों का विशिष्ट लक्षण। तो देखिए, पर्यावरण तथा स्मृति में होने वाले घटनाओं का अवबोध करना, बाह्य तथा आंतरिक और पदार्थों के संचय में भार में वृद्धि होना, इन विट्रो में होने वाली पृथक उप उपापचय क्रियाएं, केवल आंतरिक ओर से भार में वृद्धि होना। तो देखिए, मैंने आपको बताया था वृद्धि क्या है, लक्षण है आपका सजीवों का, लेकिन निर्जीवों में भी आपको वृद्धि देखने को मिलती है, लेकिन वो वृद्धि क्या होती है, वो बाहरी तरफ से होती है। जैसे आप देखते हैं हिमालय पर्वत पर आप देखेंगे वो उसकी जो है बढ़ती जा रही है उसकी लंबाई, क्यों? क्योंकि उस पर बहुत सारी चीज़ें क्या है इकट्ठा हो जा रही हैं आकर, रेत मिट्टी कण, तो उससे क्या है लंबाई बढ़ती जा रही है। इसी तरीके से आप किसी पत्थर को अगर रख देंगे, उसको कई सालों तक वहीं रखा रहेगा, तो उसके ऊपर दूसरे पार्टिकल्स आकर चिपक जाएंगे, वो क्या है वृद्धि कर जाएगा, लेकिन आप उसको वृद्धि का लक्षण नहीं बोल सकते। सजीवों के अंदर जो वृद्धि होती है वो आंतरिक होती है, ये ध्यान रखना है, उनका मास बढ़ता है अंदर की तरफ से। तो ऑप्शन फोर आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सभी previous ईयर क्वेश्चन है जो आपको आपके एग्जाम में, NEET एग्जाम में, एआईपीटी में आपको पूछे जा चुके हैं, तो एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब और दूसरों के साथ शेयर करेंगे अगर आप चाहते हैं कि ये सीरीज़ आपकी चलती रहे।
सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, सजीवों को निरपराध रूप से निर्जीव वस्तुओं से उनकी निम्न क्षमता के आधार पर विभेदित किया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर आपने बताना है निरपराध मतलब जिसका कोई भी अपवाद ना हो, जिसका कोई भी अपवाद नहीं होता वो लक्षण क्या कहलाते हैं, निश्चित लक्षण कहलाते हैं। जिसका कोई भी अपवाद हो गया तो वो निश्चित लक्षण नहीं होता। जैसे हम जनन मानते हैं, जनन सजीवों में भी होता है हम मानते हैं, लेकिन निर्जीवों में आपको कोई ऐसी जनन जैसी प्रक्रिया देखने नहीं मिल रही है। ऐसा नहीं हो रहा है कि कोई एक चेयर रखी है वो सालों बाद या महीनों बाद खुद से धो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन उसका अपवाद आपको देखने मिलता है। आप उस श्रमिक मधुमक्खियों के छत्तों में जो श्रमिक होती हैं वो जनन नहीं कर सकते। आप खच्चर जो आपका गधा और घोड़े के संकरण से बना है, आप उसमें क्या कर सकते हैं, वो जनन नहीं करता, अपनी संतानों को पैदा नहीं कर सकता। अगर बाप वो हो भी जाएंगे तो क्या होगा, इस तरीके से दो अलग अलग, एक तो जाति कभी भी जनन नहीं कर सकती, कर भी लें तो उनमें जो संतान उत्पन्न होती है वो अपनी संतानों को उत्पन्न नहीं कर सकती, तो वो खच्चर उसका एग्जाम्पल है। कुछ ह्यूमंस कपल भी ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, उनके जनन नहीं कर सकते, मतलब अपनी ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस नहीं कर सकते, अपनी संतानों को जन्म नहीं दे सकते। तो ये है आपका मतलब, वो तो लक्षण तो है लेकिन वो निश्चित लक्षण नहीं है, तो आपने निश्चित लक्षण बताना है। तो देखिए वो चेतना है, यहाँ पर क्या है, वो चेतना है। चेतना किसी भी निर्जीव में आपको नहीं देखने मिलती और किसी भी सजीव में इसका आपको अपवाद देखने नहीं मिलेगा। फिर देखिए आईसीबीएन का तात्पर्य, आईसीबीएन की फुल फॉर्म बतानी है, international code of botanical nomenclature, English में भी ध्यान रखना है। तो बॉटनिकल नोमेनक्लेचर है मतलब इंटरनेशनल है, अंतरराष्ट्रीय राष्ट्रीय की बात हो रही है। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन हो सकता था, लेकिन यहाँ पर देखिए आपको दे रखा है भारतीय संहिता, तो यहाँ पर ऑप्शन ए फर्स्ट आपका करेक्ट है, वन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट देखेंगे जैव वर्गीकी का उद्देश्य है, तो जैव वर्गीकी का आपने उद्देश्य बताना है। व्यापक आकार के लक्षणों के आधार पर जीवों का वर्गीकरण, जीवों के विभिन्न वर्गों को सीमित करना तथा उनके मध्य संबंध स्थापित करना, जीवों के उद्विकासीय इतिहास पर आधारित वर्गीकरण तथा अध्ययन के सभी क्षेत्रों से प्राप्त विभिन्न पैमानों के कुल योग से उनका जातिव्रत स्थापित करना, जो कि बिल्कुल सही है। जब आप जीवों का वर्गीकरण देखते हैं तब तब आप उसमें जातिव्रत संबंधों को भी देखते हैं। ऑप्शन थर्ड आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, टमाटर और आलू में समान लक्षण किस स्तर पर होते हैं? देखिए आपको पता है सात आपके सोपान होते हैं, आप जगत से नीचे आते हैं जाति तक, ठीक है, ये है आपके सात, ऊपर से नीचे आते हैं तो समान लक्षणों का क्या है, आपको समान लक्षण बढ़ते हुए दिखेंगे, जब नीचे से ऊपर जाते हैं तो वो घटते हुए दिखते हैं। आपने ध्यान रखना है ये चीज़।
अब आपको टमाटर और आलू में बताना है, तो देखिए टमाटर और आलू आपके एक ही कुल को बिलोंग करते हैं, ऑप्शन सेकंड आपका करेक्ट है, सोलेनेसी। फिर देखेंगे वर्गिकी पदानुक्रम संबंधित है, आपका वर्गिकी पदानुक्रम संबंधित है। पादपों तथा जंतुओं के वर्गीकरण के लिए सभी श्रेणियों की क्रमबद्ध व्यवस्था, यही ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। मतलब आपका पादप और जो जंतु हैं उनके वर्गीकरण के लिए सभी श्रेणियों की क्रमबद्ध व्यवस्था, एक सिस्टमेटिक तरीके से उसको व्यवस्थित करना, ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट है। फिर देखिए वर्गक किसकी इकाई है, तो वर्गक टैक्सॉन, टैक्स आपकी किसकी इकाई है, टैक्सोनॉमी वर्गीकी की इकाई है, ध्यान रखना है। आकार के रूप से समान परंतु जननीय रूप से पृथक निकट संबंधी समस्थानिक समष्टियां क्या कहलाती है। देखिए जिनका आकार तो क्या हो समान हो, देखने में आपको समान लग रही है, लेकिन जननीय रूप से पृथक, उनमें क्या है जनन रूप से वो पृथक होंगी, ऐसी जातियां क्या कहलाती हैं, सहोदर जातियां कहलाती हैं। सारे previous ईयर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए आपको अब इससे सारे ncert बेस्ड क्वेश्चन भी कराए जाएंगे, तो आपने चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है हर दोपहर बारह बजे मंडे टू फ्राइडे। निम्न में से कौन वंश की तुलना में लक्षणों में सबसे कम सामान्य है? तो देखिए नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं तब क्या होता है, सामान्य लक्षण कम होते हैं आपके, तो जाति तो वंश से नीचे है। फिर आपका यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर देखिए ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, वंश की तुलना में सबसे कम सामान्य है। तो वंश के बाद आपका क्या आता है, जाति आती है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है वो क्या है, ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रजाति को माना जाता है। तो देखिए जो प्रजाति है ये जाति है, इसको क्या माना जाता है, वर्गीकरण की आधारभूत वास्तविक इकाई। मतलब वास्तव में आप अगर देखिए आप एक शेर को देख रहे हैं तो वास्तव में आप क्या देख रहे हैं, वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एक जाति को रिप्रेजेंट कर रहा है। आप एक मानव को देख रहे हैं तो आप किसको देख रहे हैं, तो वास्तव में एक जाति को देख रहे हैं। तो मतलब वर्गीकरण की आधार वास्तविक आधारभूत इकाई क्या होती है, जाति होती है। और आपसे पूछा जाता है वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई, तो वो भी क्या है, जाति ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रजाति के लिए निम्न में से क्या सही नहीं है? प्रजाति के सदस्य संकरण कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। एक प्रजाति की समष्टियों के मध्य जीन का प्रवाह नहीं होता है, गलत हो गया। आप देखेंगे फिर आपको पूछा एक प्रजाति की समष्टियों के मध्य जीन का प्रवाह नहीं, नहीं होता है, और आपसे यही पूछा गया है होगा, तो ये क्या है आपका ऑप्शन बी करेक्ट है, जो सही नहीं है वही बताना था ना, तो यहाँ पर नहीं लगा है तो यही आपका करेक्ट है। प्रजाति क्या होती है, प्रजाति वो उनको बोला जाता है जो स्वतंत्र रूप से जनन कर, कर सकती हैं। जो स्वतंत्र रूप से जनन नहीं कर सकती वो एक प्रजाति की नहीं हो सकती हैं। एक प्रजाति की ये परिभाषा है, पढ़ा रखा है, इस चैप्टर को जरूर देखेंगे जाके। दो पादपों को सम्मिलित रूप से एक ही जाति का कहा जाएगा, जब कब कहा जाएगा, जब आपको बताया गया है वे परस्पर स्वतंत्र जनन कर सकते हैं तथा बीज बना सकते हैं। देखिए कोई भी दो अलग-अलग जातियां स्वतंत्र रूप से जनन नहीं कर सकती। किसी तरीके से अगर उनमें जनन करा करा भी दिया जाता है तो उससे क्या होता है, जो उनकी संतान उत्पन्न होती है वो क्या होती है, बांझ उत्पन्न होती है, वो अपनी आगे संतानों को जन्म नहीं दे सकती। जैसे अभी हमने खच्चर का एग्जाम्पल देखा था, म्यूल्स को देखा था। और आपने मुझे ये बताना है कि जो जाति की जैविक परिकल्पना थी ये किसने दी थी, ठीक है, कौन से वैज्ञानिक ने दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है आपने बताना है। तो देखिए, वास्तविक उद्यानों के संबंध के लिए जीवित पादपों का संग्रह होता है, ठीक है। संग्रहालय, संग्रहालय क्या है आपका? म्यूजियम में पादपों तथा जंतुओं के चित्रों का संग्रह होता है। गलत हो गया, यहाँ पे पादपों और जंतुओं के चित्रों का संग्रह नहीं होता है। म्यूजियम में क्या होता है आपका? जंतु के क्या होते हैं, यह है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, वनस्पतिक उद्यानों का एक प्रमुख कार्य है, जो आपके बॉटनिकल गार्डन है, वनस्पति उद्यान है, उनका एक जो क्या कार्य क्या है, प्रमुख कार्य आपने बताना है। तो देखिए, ये मनोरंजन के लिए सुंदर स्थान प्रदान करते हैं। यहाँ पर उष्णकटिबंधीय पादपों को रखा जा सकता है। फिर आपका आता है, ये जर्म प्लाज्म तथा बाह्य स्थानों का संरक्षण करते हैं। ये वन्य जीवन के लिए प्राकृतिक आवास प्रदान करते हैं। तो आपने प्रमुख कार्य बताना है, तो आप ऑप्शन जो आपका थर्ड है वो करेक्ट हो जाएगा। ये थे आपकी previous ईयर क्वेश्चन जो आपकी इस चैप्टर से हैं, और भी हैं, और वो भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ncert बेस्ड क्वेश्चन है। चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरे फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। हर दोपहर 12 बजे मंडे टू फ्राइडे मिलेंगे। आपकी क्लास का टाइम है, जो NEET 2023 के बच्चे हैं उनकी क्लास का टाइम है 12 बजे, ठीक है। उनको दूसरी क्लास के टाइमिंग से कंफ्यूज नहीं होना है। नीचे जो लिंक है उसको ज़रूर चेकआउट करें और जाके चैनल को सपोर्ट करें। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.